पर बात होगी इरान पर करारे पलटवार की इसराइल की तैयारी है और इरान ने जो हमला किया है वो अब तक का सबसे बड़ा हमला इसराइल पर माना जा रहा है मिसाइलों से हमला किया गया था अब नेतन्याहू कैसे इसका जवाब देते हैं इस पर सबकी निगाहें टिकी हुई हैं इसका कोई तोड है नहीं बहुत नुक्सान होता नहीं इसराइल पर तक्रीबन 200 मिसाइले दागी गई है और अब दो तस्वीरे देख लीजिए पहली तस्वीर इरान के हमले से पहले की है और दूसरी तस्वीर हमले के बाद की है हमले के पहले का एर स्पेस कैसा है हमले के बाद का एर स्पेस कैसा है इस तस्वीर के जरीए उसे आप समझ सकते हैं इरान का इस्राइल पर बड़ा हमला तेल अवी पर इरान का ताबर तोड़ हमला इरान ने तेल अवी पर आस्मान से बरसाइम बारूद इरान ने इस्राइल पर करीबन 200 मिसाइलों से हमला किया आस्मान से एक के बाद एक इरान की मिसाइले इस्राइल की धर्ती पर बारूद बरसाती रही और रात के अंधेरे में वहां तेज धमाके होते रहे एरान ने चुन-चुन कर इसराइल के महतपूर्ट हिकानों को निशाना बनाया तेल अवीव पर ताबर तोड हमले किये और दुनिया की सबसे खतरना खूफे एजंसी माने जाने वाली मुसाद के हेडक्वार्टर को ध्वस्त करने का दावा किया एरान का ये भी दावा है कि उसने इसराइल के परमाणू रियाक्टर को निशाना बनाने की कोशिश की एरान एजराइल पर इतनी मिसाले बरसाई जिसके बारे में कभी किसीने सोचा नही होगा एजराइल परकुए हमले के बाद प्रदान मन्तरी नेतन यहु की प्रती क्रिया सामने ऐ उनों एरान को सकत शेत अवनी दी नेतन यहुने अपने एरादे जाहिर कर दिये यानी साफ है की हमले का बदला लेने के ले एजराइल भी एरान पर बड़ा हमला करेगा इसराइल की सेना ने भी साफ कर दिया की हमला कहा होगा इसका फैसला इसराइल करेगा एक दिन पहले इसराइल की प्रदान मंतरी बेन्यामी नेतन यहुने इरान की जनता को संबोधित किया था इस दौरान उन्होंने इरान की साशन के आलुचना की थी उन्होंने इरान को चेतावनी देते हुए कहा था कि इसराइल अपने देश और अपने लोगों की रक्षा के लिए कहीं भी जा सकता है और नेतन याहु के संबोधन के 24 घंटे पूरा होते ही एरान ने इसराइल पर मिसाइलों की बरसात कर दी जिसके बाद पूरे इसराइल में हावाई हमले के सायरन बचने लगे जिसके बाद इसराइली सेना ने तुरंट सभी लोगों को बम शेल्टर में भेचने का दावा किया खाला कि इस हमले में इसराइल को जादा नुक्सान होने की खबर नहीं है इसलिए कहा ये भी जौरे कि इरान ने ये हमला सर्फ अपने एहम को संतुष्ट करने के लिए किया था और इधर जराइल के पलटवार के लिए इरान भी तैयार है इरान ने अपने हवाई लाके को बंद कर दिया है कल सुबर 5 बजे तक इरान का जो एर स्पेस है हवाई क्षेत्र वो बंद है इरानी संसत के स्पिकर ने इस्राइल को चेताब नी दिये कि अगर पलटवार किया तो कारवाई बिलकुल अलग होगी इस्राइल के हमले के लिए इरान पूरी तरह तैयार है ये कौन कहा रहा है? ये बागहिर कहा रहा है और इरान इसराइल युद्ध के बीच बड़ा अपडेट आपको दिली से देदें दिली में इसराइल एमबेसी दूतावास की सुरक्षा बढ़ाई गई है सुत्रों के हवाले से खबर एमबेसी के बाहर अतरित सुरक्षा बल तैनाद किया गया है इसराइल एमबेसी के बाहर पेट्रोलिंग भी बढ़ा दी गई है ये अपडेट हम आपको दे रहें दिली का और इस बीज बढ़ा अपडेट ये भी है कि जैसे इसराइल की तरफ से हिजबुला के टॉप कमांडरों के लिस्ट जारी की गई थी वैसे ही इरान की तरफ से भी एक पोस्टर जारी किया गया है इसमें इसराइल के पी-एम बेन्यामिन नेतन्याहू को टॉप लिस्ट पर रखा गया है और उन्हें जिन्दा या मुर्दा पकड़ने का मैसेज लिखा गया है इसराइल के खिलाफ एरान की पोस्टर मेसाइब इरान के पोस्टर में नेतन्याहू को बताया गया मोस्ट वॉन्ट इट वारूदी जंग के बीच इरान का मोस्टर वार वार जोन में इस वक्त भयानत अगड़ मची है मिसाइल हमलों के बीच लगातार वस्ते सायरम किसी बड़ी अन्होनी की तरफ इशारा कर रहे है लोग जल से जल सुरफशे ठेकानों तक पहुंचना चाहते हैं लेकिन इसी बीच एक पोस्टर ने इरान की मन्शाओं को दुन्या के सामने ला दिया है दावा किया जा रहा है किये पोस्टर इरान की तरफ से ही जारी किया गया है इस पोस्टर में इज़राईल के परधान मंत्री बेन्यामिन नेतनियाहू को Most Wanted करार दिया गया है और पोस्टर के जरीए उन्हें जिन्दा या मुर्दा पकड़ने की बाते लिखी गई है यारी इरान सीधे सीधे बेन्यामिन नेतनियाहू को टार्गेट करना चाहता है यही वजय है कि अमेरिका के पूरू राष्ट्रपती डोनल्ड टरम्प ने तीसरे वेश्योद के कयासों का भी जिक्र कर दिया है इरान के इस पोस्टर वार की कहानी इस लिए भी एहम हो जाती है क्योंकि हिजबुला के चीफ हसन नसरला की मौत के बाद इसराइल डिफेंस फोर्स की तरब से भी एक पोस्टर जारी किया गया था इस पोस्टर में उन लोगों का नाम शामित था जिने इसराइल ने मौत की नीन सुला दिया था यानि मौलिस्ट जो इसराइल के लिए वानशित आतंकी थी इस लिस्ट में हसन नसरला का नाम टॉप पर था यही वजह है